अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ आलू मटर वाले कीमे की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने पौना किलो कीमा ले लिया है। एक कप मटर, थोड़ा सा सोआ और दो हरी मिर्चें, तीन प्याज, दो आलू और दो टमाटर ले लिया है। अब कुकर के अंदर मैंने कीमे को डाल दिया है और इसके अंदर एक एक तेज पत्ते को तोड़कर डाल दिया है। देखिए, इसमें पानी ज़रा भी नहीं होना चाहिए। अब मैं इसके अंदर प्याज को मोटा मोटा कट करके डालूँगी। देखिए, इस तरह से मैं आड़ी प्याज मोटी मोटी कट करके डाल रही हूँ और ये इसी तरह से डालनी चाहिए। और मैं बाकी तमाम प्याज को इसी तरह से मोटा मोटा कट करके कीमे में डाल दूँगी। देखिए, मैंने सब प्याज को अच्छे से कट करके डाल दिया है। अब मैं इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दूँगी। नमक हम थोड़ा कम ही रखेंगे, बाद में डाल सकते हैं। इसमें देखिए, मैंने ज़रा भी पानी नहीं डाला है और कुकर को बंद कर देंगे और इसे गैस पर रख देंगे और गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे। एक सीटी आने के बाद हाई फ्लेम पर हम तीन सीटी आने तक इसे पकाएँगे और उसके बाद गैस को बंद कर देंगे। अब हम एक फ्राई पैन ले लेंगे। फ्राई पैन में तेल डाल देंगे। तेल गरम हो जाने के बाद हम इसके अंदर ज़ीरा, स्टार फ्लावर, काली मिर्च, दालचीनी लकड़ी और बड़ी इलायची डालकर हल्का सा कलर आने तक पकाएँगे। फिर इसके अंदर हम आलूओं को मोटा मोटा कट करके डालेंगे। हमें आलूओं को मोटा मोटा कट करके ही डालना है और इसे अच्छी तरह से फ्राई करना है। सब तरफ़ से पलट कर जिस तरफ़ से हमें कच्चा लगे उस तरफ़ से हम आलूओं को पलट कर पकाएँगे और ध्यान रखेंगे कि कहीं से भी बाकी न रह जाए। आलू को सब तरफ़ से अच्छी तरह से फ्राई करना है। देखिए, इस तरह से हमारे आलू फ्राई हो गए हैं और आलू के ऊपर देखो हल्के हल्के से स्पॉट भी आना शुरू हो गए हैं। अब इसके अंदर हम टमाटर डाल देंगे और टमाटर को अच्छी तरह से भूनेंगे। और इसके अंदर मैं अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी और उसे अच्छी तरह से भूनूँगी। इसमें हमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। टमाटर के पानी में ही मसाला भुनेगा। अब हम इसके अंदर डाल देंगे धनिया पाउडर एक चमची। अब इसके अंदर जाएगी हल्दी पाउडर आधी टीस्पून, ज़ीरा पाउडर एक टीस्पून, और मिर्च पाउडर हम अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और मसालों को अच्छी तरह से भूनेंगे और ढक्कन को बंद कर देंगे फ्राई पैन के। देखिए इस तरह से हमने सबको मिक्स कर दिया है। इस तरह से मसाला भुनने आया है। अभी टमाटर अच्छी तरह से गले नहीं है, इसलिए हमें इसे वापस से ढक ढक कर दो से तीन मिनट के लिए पकाना है। अब हम कुकर की तरफ़ आएँगे। कुकर का फ्लेम, कुकर की प्रेशर रिलीज़ होने के बाद हम इसे ओपन करेंगे। देखिए, कीमे में बहुत थोड़ा सा पानी बचा है, इसमें ज़्यादा पानी नहीं है। अब हम इसके अंदर जो हमने फ्राई पैन में मसाले को भूना है, वही मसालों को कुकर में डालकर अच्छी तरह से इसे वापस भूनेंगे। हमें ध्यान रखना है, कुकर में गोश्त कीमे में पानी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर कीमे में पानी ज़्यादा होगा तो हम उसे निकाल लेंगे। अब सारे मसाले डालकर इसे अच्छी तरह से भूनेंगे। इस स्टेज पर हमें बहुत ही अच्छी तरह से मसालों को कीमे के साथ भूनना है। इसी स्टेज पर कीमा मसाला अच्छी तरह से भूनना है ताकि सारी प्याज जो हमने मोटी मोटी कट करके डाली है, कीमे के अंदर अच्छे से मेल्ट हो जाए और अच्छी तरह से ग्रेवी बन जाए। हम इसे हाई हीट पे, तेज़ आंच पे अच्छी तरह से भूनेंगे। लगभग तीन से चार मिनट तक हम इसे हाई फ्लेम पे भूनते रहेंगे। देखिए तेल भी ऊपर आना शुरू हो गया है। हम इसे बराबर मिक्स करके भूनेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे। पहले हमने थोड़ा नमक कम ही डाला था, अब हम इसके अंदर एक हरी मिर्च को बीच में से कट करके डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से भूनेंगे। देखिए कीमा कितनी अच्छे से प्याज अंदर मिल चुकी है। हमें ऐसा ही चाहिए। अब इस स्टेज पर हम फ्राई पैन में थोड़ा सा आधा कप पानी डालेंगे और फ्राई पैन में जो भी मसाले लगे हैं उसे अच्छी तरह से साफ़ करके उसे भी इसी कुकर में डाल देंगे। अब इस स्टेज पर हम मटर डाल देंगे। मटर को अच्छी तरह से भूनेंगे। मैंने मटर को अभी इसलिए डाला है ताकि मटर अक्खी अक्खी नज़र आए।
ये अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये फ्राई पैन से हमने पानी को डाल दिया है। अब इसके बाद हम कुकर को बंद कर देंगे। एक सीटी आने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और प्रेशर रिलीज़ होने का इंतज़ार करेंगे। देखिए, इसका प्रेशर अच्छी तरह से रिलीज़ हो गया है। इस तरह से देखिए हमारा कीमा बनकर रेडी हो चुका है। इसमें मटर देखिए अक्खी अक्खी नज़र आ रही हैं और तेल भी ऊपर आ चुका है। ये बिल्कुल पक्का रेडी हो चुका है। ये ठंडियों में खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनकर रेडी होता है। इसे आप भी ज़रूर ट्राई करें। अब हम इसके अंदर सोया जो मैंने लिया था उसे भी कट करके डाल दूँगी। सोए से इसके अंदर बहुत अच्छी खुशबू आती है। देखिए मैंने इसके अंदर सोया भी डाल दिया है और इसे मिक्स कर देंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो उसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.